स्रावन माह शुरू होते ही सिभ मंदिर सहित कई परसिद तिर्थ अस्थलों में सिभ जी की पूजा अर्चना और जलाविसे करने को लेकर सिभ भक्तों की भीर उमर परती है। यही हाल साहिब गंजिले के दो परसिद अस्थल जिनमें एक बरहेट में अवस्थित सिभ गादी धाम और मोती जहरना में मोती नाध धाम है। जहां पूरे स्रावन माह में रोजाना भक्तों का ताता लगा रहता है। जहां दूर दूर कई प्रांतों से सिभ भक्त, सिभ गादी धाम और मोती नाध धाम पहुशते हैं। और अपनी मनोकामना और आस्था को लेकर गिरते जहरने में असनान कर सिभ जी की पूजा अर्चना करते हैं। वहीं स्रावन माह के पहले दिन मंगलबार को साहिब गंच जिले के उपायुक्त रावनिवास यादव और तालजारी बीडियो साइमन मरांडी ने संयुक्त रूप से मोती जहरना में अवस्थित, मोती नाध धाम में सिभ जी के सिभलिंग पर जलाविशेक कर पूजा अर् और छेत्र में अमन्चैन की कामना की पता देकी स्रावन महा के अवसर पर मोती नाध धाम में मेला का भी आयोजन होता है वहीं उपायुक्त रावनिवास यादब ने स्रावन मेला का भी सुबारंब नारियल फोर कर और फीता काट कर किया इसके अलावे उपायुक्त और तालजारी वीडियो साइमन मरांडी ने सिभ भक्तों को मिलने वाली सुविदाओं को लेकर जाय जा लिया साथ ही सुरक्षा मिवस्थाओं को लेकर भी पुलीस बलों की तैनादी पूरी सावन माह तक की जाएगी देखिये उपायुक्त महोदे ने क्या कहा कि दिर्विपुरे सावन में परड़े भी करते हैं इसमें शिवगादी धाम है और मोती जहना में मोती नाद धाम है यहां पे जातर भक्तों का ताता लगता है दोनों जगह पे हमने विदी ववस्ता के लिए पुलीस प्रसासन और पानी और पाकी सोचाले वगर का हमने वहीं इसी तरह का नजारा बरहेट छेत्र की सिवगादी धाम में भी देखने को मिला जहां सिवगादी धाम में भी मेला का आयोजन धूमधाम से किया जाता है जिसको लेकर SDO राहुल जी आनंद और अपर समहारता विनै कुमार मिश्रा ने फीता काट कर सिवगादी धाम म स्रावन मेला का सुबारम किया बता दे कि स्रावन महा में आने वाली परतेक सुमबार को सभी सिव मंदिरों में धूमधाम से पूजा अर्चना की जाती है अर्चना की जाती है अर्चना की जाती है